गुड मॉनिंग फ्रेंड्स मेरा नाम अक्षे है और मैं आप सबका दे राइट गाडनिंग यूट्यूब चानल में स्वागत करता हूँ फ्रेंड्स आज हम एक ऐसे पौधे के बारे में बात करेंगे जो गर्मियों में आता है और बहुत ही सुन्दर दिखता है और इसमें फ्रेंड्स इतना बड़ा एक वाइट कलर का फ्लार होता है वाइट कलर या लाइट येलो कलर का भी फ्लार आता है इसमें जो बहुत सुन्दर दिखता है और आज हम इसकी care tips के बारे में बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको सारा समझाऊंगा कि आप इस पौधे के बारे में care tips कैसी क्या क्या care tips होनी चाहिए इस पौधे के बारे में बारे में बात करेंगे कि इसको कैसे उगाया जाए कहां से ले के आ सकते हैं इसको अगर आप लेना चाहते हैं तो इसको पानी कितना देना है इसको सॉयल कैसी पसंद है इसको किस लोकेशन में रखना है और इसका फर्टिलाइजर कैसे करना है इसको कौन सा फर्टिलाइजर देना होता है तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों क मैं एक local plant nursery से ले के आया था जब यह लगबग इतना छोटा था अब तो इसकी growth काफी अच्छी होगी है बड़ा हो गया है तो मैं plant nursery से इसको लाया था करीब 70 रुपे का जी हां 70 रुपीज का आप local plant nursery से ले सकते हैं यह local plant nursery यहां मेरे घर के बिल्कुल पास में ही है तो मेरे क plant nursery में यह पौदा बहुत महंगा भी है 200-200 रुपे के ऊपर का मिलेगा आपको तो दूसरी चीज़ अगर आपको लग रहा है दोस्तों कि यह पौदा थोड़ा महंगा है एक्स्पेंसिव है तो आप इसकी cutting भी लगा सकते हैं cutting से भी बहुत असानी से उग जाता है मार्च या फैब के आसपस अब इसकी cutting लगा दीजिए और जब गर्मियों का मौसम आने वाला होगा तो इसकी new fresh shooting शुरू हो जाएगी ग्रोथ करना शुरू कर देगा है या असानी से लग जाता है cutting से cutting के बारे में मैं वीडियो एक अलग से बनाओंगा इसमें की दीके से लगानी है और इसका क्या पूरा तरीका है तो आप बाकी के टिप्स इस पौदे की बारे में मैं इस वीडियो में समझाऊंगा तो कृपया पूरी वीडियो देखे दोस्तों तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं हम वाटरिंग की अब क्यूंकि ये गर्मियों का पूद हैं तो इसको दोस्तों लगबग रोज ही पानी का पानी देना पड़ता है क्योंकि इसको पानी की requirement बहुत ज़ाधा होती है और इसको जो moisture वाला एंवारमेंट है इसके मिट्टी में moisture वाला environment होना चाहिए बिल्कुल सूखी नहीं पड़ी हुनी चाहिए देखिए ज उसमें moisture की कमी नहीं हो रही आप उसको अगले दिन पानी दे सकते हैं गर्मियों में आप मैं आपको सला दूंगा कि आप दो बार पानी दे सकते हैं क्योंकि जो morning में अगर आप पानी देते हैं पौदे को तो वो शाम तक dry हो जाता है तो dry में एक बार और पानी दे दीजिए तो जिससे इस पानी इसकी जो पानी की requirement है वो पूरी रहेगी ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं करनी दोस्तों इसको दल्दली मिट्टी नहीं बनानी है आपने सौगी नहीं करनी मिट्टी नहीं तो यह फिर जो प्लांट है शौक में चला जाता है और इसकी ग्रूथ जो जो प्लांट का temperature है वो भी normal रहता है ठंडा रहता है ठंडा रहता है प्लांट की leaves सड़ती नहीं है क्योंकि गर्मियों की धूप होती है जुलसा देती है पत्तों को तो मैं यह recommend करूँगा कि गर्मियों में इसमें पानी के shower भी दीजिए दो बार दीजिए ताकि इसकी जो है यह देखिए जैसे leaves पर यह जो चमक आ रही है यह light green कलर की यह जो नहीं shooting होती है तो यह चमक आती है इन पौदों पे कलिया अभी नहीं आई है इसमें कली भी आ जाएगी मैं खास ध्यान रख रहा हूं इसका तो जैसी कली आएगी तो मैं part 2 भी upload करूँगा इसका कि उसक इसकूल में हमें पढ़ाया जाता था photosynthesis जो plant होता है वो उसको पानी की जरूरत होती है अपना खाना बनाने के लिए तो अगर आप पानी की कमी रखेंगे तो जो energy है जो खाना है वो पौदा बनानी पाएगा और जब energy नहीं होगी पौदे में तो पौदा ग्रो कैसे करेग दूसरी चीज़ जो पानी की जरूरत होती है पौदे की वो होती है खाना यहां से वहाँ energy यहां से वहाँ ले जाने के लिए जिस तरीके से एक इनसान के शरीर को पानी की जरूरत होती है और पानी ना मिले तो वो सूखने लग जाती है उसकी skin वगरा वैसे ही एक plant को पानी से 6 गंटे की डारेक्ट संलाइट चाहिए क्योंकि गर्मियों का पौदा है यह डारेक्ट संलाइट में आप रखेंगे तो कभी-कभी इसकी जो लीव्ज है वो ब्राउन भी ओने शुरू हो जाएंगे यह देखिए जो लीव्ज है ब्राउन हो रही है लेकिन अब इससे घब अगर यह पौदा ढंग से ग्रो नहीं कर रहा तो अगर आप इसकी लोकेशन डारेक्ट संलाइट पर रख देंगे तो यह बहुत अच्छी ग्रोथ आपको दिखाएगा तो यह थी दोस्तों लोकेशन की बात अब अगली बात हम करते हैं दोस्तों कि इसको मिट्टी कैसी प होदा तो वो तो जो पानी है वो तो अब्सॉर्ब हो जाएगा लेकिन अगर गंबले में आप पानी खड़ा रखेंगे तो इसका जो ग्रोथ है उस पर फरक पड़ेगा तो इसलिए आपको देखना है कि इसमें पानी आप कैसे दे रहे हैं और दूसरी चीज आपने यह नह जादा सौगी ना कर दें आप इस चीज की तो यह थी दोस्तों इसकी मिट्टी की बात अब हम दोस्तों बात करेंगे कि इसको किस तरीके का फर्टिलाइजर चाहिए क्योंकि इसका जो ग्रोथ मन्त होते हैं वो मार्च से लेके ऑक्टूबर तक होते हैं दोस्तों पिछले दिवाली पे भी मेरे अच्छे खासे फूल आये थे इसमें तो मैंने जो यूज किये थे इसका जो ब्लूमिंग सीजन होता है वो मार्च से ऑक्टूबर के बीच वाला होता है ऑक्टूबर के बीच में अच्छी ग्रोथ दिखाता है तो आप उन दिनों में जो ग्रोथ उतने अच्छे रिजल्ट प्रवाइड नहीं करती कि लेकिन मैं दूसरी तरीके से आपको केमिकल फर्टिलाइजर यूज़ करने की सला नहीं भी दूंगा क्योंकि जो डीएपी ग्रैनुल्स हैं वो बहुत ही हेवी केमिकली फर्टिलाइजर फर्टिलाइजर होते हैं वो प् और एंपीके देने का इसका एक दोस्तो तरीका है आपने एंपीके क्या करना है एक लीटर से दो लीटर पानी में डैल्यूट करके एक से दो चमच इसको एक डबबा रोज सुबह अर्ली मॉर्निंग आप दे दीजे वो इसके लिए बहुत है महीने में दो बार 15 दिन में ए लने करता है और वो आप इस पौदे में डाल सकते हैं तो दोस्तो यह थी हमारी विडियो का डेनिया प्लांट के बारे में गंद्राज प्लांट के बारे में इसकी के एक आपकोमेंटक पूछना चाहते हैं तो कृमेंट सक्शने ज़रूर अपना सवाल पूछे हैं मुझसे मैं आपको reply करूँगा और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज उसको सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेर कीजिए इस वीडियो को like कीजिए तब तक मैं आऊँगा अगली वीडियो के साथ और अगले नहीर प्लांट के बारे में डिसकेशन करेंगे तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए थैंक्यू दोस्तों, गुडबाई